नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है The Story of Poetry. जी बच्चों, The Story of Poetry Part 2। इससे पहले The Story of Poetry की एक वीडियो अपलोड हो चुकी है, उस वीडियो को देखें, उस वीडियो को समझें और उसके बाद आज की वीडियो की शुरुआत करें। तो आइए The Story of Poetry Part 2 की शुरुआत करते हैं। बच्चों लिखा है कि द सेवनटीन्थ सेंचुरी। देखिए बच्चों, जो पार्ट वन में चर्चा हुई थी ना, वो सिक्सटीन्थ सेंचुरी की चर्चा हुई थी। जी बच्चों, जिसमें हम लोग क्रिस्टोफर मार्लो, एडमंड स्पेंसर और विलियम शेक्सपियर की चर्चा किए थे। आज बात होगी सत्रहवीं सदी की। जी बच्चों, किस सदी की? सत्रहवीं सदी की। तो लिखा है कि the seventeenth century is called both an age of transition and an age of revolution. बच्चों एज का मतलब होता है युग। जी बच्चों, युग का युग होता है और ट्रांजिशन का मतलब होता है परिवर्तन और बदलाव, और रिवॉल्यूशन का मतलब होता है क्रांति। यानी सत्रहवीं सदी जो है ना, is called, सत्रहवीं सदी को कहा जाता है, यानी ट्रांजिशन का भी एज कहा जाता है, मतलब बदलाव और परिवर्तन का भी युग कहा जाता है। And an age of revolution, और क्रांति का भी युग कहा जाता है। मतलब सत्रहवीं सदी के दौरान इंग्लैंड में भारी परिवर्तन हुआ, भारी क्रांति हुई, इसलिए उस युग को बच्चों बदलाव और क्रांति दोनों का युग कहा जाता है। द इंग्लिश सोसाइटी यानी अंग्रेजी समाज ने, अंग्रेजी समाज ने विटनेस्ड मतलब देखा, यानी अंग्रेजी समाज ने सत्रहवीं सदी में देखा पॉलिटिकल राजनैतिक एंड सोशल स्ट्रगल्स, राजनैतिक और सामाजिक स्ट्रगल्स का मतलब संघर्षों को ब्रिटिश, सॉरी इंग्लिश सोसाइटी ने अपनी आँखों से देखा। This resulted, बच्चों जब सत्रहवीं सदी में इंग्लैंड के समाज ने पॉलिटिकल एंड सोशल स्ट्रगल्स, राजनैतिक और सामाजिक संघर्षों को देखा ना, तो उन संघर्षों का परिणाम क्या हुआ? सिविल वार। उन संघर्षों का परिणाम हुआ सिविल वार। सिविल वार का मतलब होता है बच्चों गृह युद्ध। जी बच्चों, इंग्लैंड में गृह युद्ध की शुरुआत हो गई। And the formation of government, और फॉर्मेशन का मतलब होता है बच्चों निर्माण। जी फॉर्मेशन का मतलब होता है निर्माण। And the formation of government under Oliver Cromwell, और इंग्लैंड में बच्चों ओलिवर क्रॉमवेल की है ना प्रधानमंत्री बने। मेरे कहने का मतलब हुआ कि सत्रहवीं सदी में इंग्लैंड के समाज ने बहुत परिवर्तन देखा, बहुत क्रांति देखी, और उसका परिणाम ये हुआ कि वहाँ पे एक नई सरकार बनी, सिविल वार हुआ, गृहयुद्ध हुआ और एक नई सरकार बनी। किसकी अध्यक्षता में बनी बच्चों? ओलिवर क्रॉमवेल की अध्यक्षता में एक नई सरकार बनी। The old unity of the Elizabethan was gone, यानी महारानी एलिजाबेथ के शासनकाल में जो ऊंचाई इंग्लैंड ने प्राप्त की थी ना, जो एकता इंग्लैंड ने प्राप्त की थी, इसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं। तो वह जो ओल्ड यूनिटी रही ना, जो पुरानी एकता थी ना अंग्रेजों की, एलिजाबेथन शासनकाल में वाज गॉन, वह नष्ट हो गई, वह मिट गई, क्योंकि एक नई सरकार बनी। द नेशनल प्राइड, आगे लिखा है बच्चों the national pride. National pride का मतलब होता है राष्ट्रीय गौरव ऑफ इंग्लिशमैन। अंग्रेजों का जो राष्ट्रीय गौरव था ना, जो गौरव उन लोगों ने एलिजाबेथ, महारानी एलिजाबेथ के शासनकाल में हासिल किया था, वो गौरव बच्चों ओलिवर क्रॉमवेल के शासन में जाता रहा, नष्ट होता रहा। इस कारण the national pride of Englishman, अंग्रेजों का जो नेशनल प्राइड था, जो राष्ट्रीय गौरव था ना, लेसन्ड, वो क्या हो गया, कम हो गया। As the crown lost dignity, यानी इंग्लैंड में जो ताज था ना, तो उसकी गौरव गरिमा चली गई। इस प्रकार से अंग्रेजों का जो नेशनल प्राइड था ना, जो राष्ट्रीय गौरव था, राष्ट्रीय अभिमान था, जो शान और शौकत था ना, वो कम होता गया। The activity of James one, बच्चों एलिजाबेथ के बाद जेम्स वन भी शासन किए इंग्लैंड पे, चार्ल्स वन भी किए और चार्ल्स टू भी किए, है ना। सोड ए डाउनफॉल, इन लोगों के शासनकाल में ना डाउनफॉल दिखा, पतन दिखा फ्रॉम द एलिजाबेथन हाइट, यानी एलिजाबेथ के काल में इंग्लैंड की सत्ता जो थी ना, इंग्लैंड जो था ना, एक नई ऊंचाई को छू चुका था, तो उस ऊंचाई से अब इंग्लैंड के लोगों ने पतन देखा। किसके काल में? जेम्स फर्स्ट के, चार्ल्स फर्स्ट के और चार्ल्स सेकंड के शासनकाल में इंग्लैंड ने उस ऊंचाई से अपने को नीचे गिरते हुए देखा, मतलब पतन देखा। और इसका कारण क्या हुआ सुनिए, ए न्यू मिडिल क्लास, एक नया मध्यम वर्ग, मिडिल क्लास का मतलब होता है मध्यम वर्ग, a new middle class began to show power, और अंग्रेजों में <clears throat> इंग्लैंड में एक नया मध्यम वर्ग का जन्म हुआ, का उदय हुआ, और वह अपनी शक्ति और अपनी ताकत को क्या करने लगा, दिखाने लगा, क्योंकि एलिजाबेथ थी नहीं और उसके बाद जो शासक थे ना वे कमज़ोर थे, उनके काल में इंग्लैंड की गरिमा धूमिल हुई, उसका गौरव नष्ट हुआ और समाज में काफ़ी पतन भी हुआ। इस कारण वहाँ पे एक नया मध्यम वर्ग ने जन्म लिया और वह अपनी ताकत और शक्ति दिखाने लगा। The imagination and enthusiasm of Marlowe and Spenser, तो ये सोलहवीं सदी के कवि थे। कौन? इन कौन? मार्लो, क्रिस्टोफर मार्लो और <clears throat> एडमंड स्पेंसर। तो इन लोगों का जो इमेजिनेशन था ना, इनकी जो कल्पना थी एंड इंथुजिएज्म, और इनका जो उत्साह था ना, गेव वे, इसने मार्ग प्रशस्त किया। गेव वे का मतलब मार्ग प्रशस्त करना, इसने मार्ग प्रशस्त किया to a rational and scientific attitude. Rational का मतलब होता है बच्चों तर्कसंगत, और साइंटिफिक का मतलब होता है वैज्ञानिक, और एटीट्यूड का मतलब होता है दृष्टिकोण। यानी सोलहवीं सदी में जो क्रिस्टोफर मार्लो और एडमंड स्पेंसर का की जो कल्पना थी ना, इमेजिनेशन था, उनकी जो इंथुजिएज्म, उनका जो उत्साह था ना, उसने सत्रहवीं सदी में रेशनल मतलब तर्कसंगत और वैज्ञानिक दृष्टिकोण का मार्ग प्रशस्त किया।
The scientific spirit of the time, यानी सत्रहवीं सदी की मैं बात कर रहा हूँ, the scientific spirit of the time यानी सत्रहवीं सदी के दौरान जो वैज्ञानिक भावना ने जन्म लिया, साइंटिफिक स्पिरिट <clears throat> इसका मतलब होता है बच्चों वैज्ञानिक भावना। सत्रहवीं सदी में एक वैज्ञानिक भावना ने जन्म लिया। हाउएवर डिडंट डिस्ट्रॉय पोएट्री, है ना, सत्रहवीं सदी में साइंटिफिक स्पिरिट ने, एक वैज्ञानिक भावना ने जन्म लिया, लेकिन इस भावना ने डिस्ट्रॉय नहीं किया पोएट्री को, है ना, काव्य को नुकसान नहीं पहुंचाया। किसने बच्चों? साइंटिफिक स्पिरिट आई, लेकिन इसने पोएट्री को डिस्ट्रॉय नहीं किया, कविता को नुकसान नहीं पहुंचाई। The great poet of the time was John Milton. बच्चों सत्रहवीं सदी के जो सबसे महान कवि हुए ना, वे थे जॉन मिल्टन। कौन थे बच्चों? याद रखिएगा, सत्रहवीं सदी के जो ग्रेट पोएट हुए, जो महान एक कवि थे, उनका नाम था John Milton. He was a Puritan. बच्चों ये प्यूरिटन थे, हु सर्व्ड क्रॉमवेल, जो इंग्लैंड के जो शासक थे ना क्रॉमवेल, उनकी इन्होंने सेवा की एज लैटिन सेक्रेटरी, एक लैटिन सचिव के रूप में जॉन मिल्टन ने इंग्लैंड के शासक जो थे क्रॉमवेल, उनकी क्या की बच्चों? सेवा की। याद रखिएगा सत्रहवीं सदी के एक महान कवि थे कौन बच्चों? जॉन मिल्टन। और जॉन मिल्टन जो थे ना, इंग्लैंड के जो गवर्नमेंट बनी थी ओलिवर क्रॉमवेल के नेतृत्व में, तो ओलिवर क्रॉमवेल की सेवा इन्होंने लैटिन सेक्रेटरी के रूप में की। He first wrote some short poems. बच्चों शुरू शुरू में जॉन मिल्टन जो थे ना, ये कुछ लघु कथाएं लिखे, शॉर्ट पोएम्स जी, ये छोटी छोटी वो कविताएं लिखते थे। कौन बच्चों? जॉन मिल्टन। और इनकी जो लघु पोएम, जो शॉर्ट पोएम्स है ना, उसका नाम है एल एलेग्रो और इल पेंसेरेसो। याद रखिएगा, आपकी परीक्षा में पूछेगा कि एल एलेग्रो की रचना किसने की, इल पेंसेरोसो की रचना किसने की, तो आप बताएंगे जॉन मिल्टन। सत्रहवीं सदी के महान कवियों में से एक जॉन मिल्टन की रचना है एल एलेग्रो एंड इल पेंसेरेसो। जी बच्चों, ये किन की रचना है? जॉन मिल्टन की है। हिज एलगी, बच्चों एलगी का मतलब होता है शोक गीत। हिज एलगी, इनका एक शोक गीत भी है जिसका नाम है लीसीडास। क्या नाम है बच्चों? लीसीडास। याद रखिएगा कि एल एलिग्रो, इल पेंसेरेसो और लिसिडस, ये सब किसकी रचना है? जॉन मिल्टन की। और ये किस सेंचुरी कवि हैं? सत्रहवीं सेंचुरी की। Laments the death of a friend, इस अपनी शोक गीत में, एलजी में, लिसिडास में जॉन मिल्टन जो है ना, ये अपने एक दोस्त की मृत्यु पे विलाप करते हैं। लेमेंट का मतलब होता है शोक मनाना, विलाप करना। ये अपने एक दोस्त की मृत्यु पे विलाप करते हैं, शोक मनाते हैं।
He is mainly known for producing truly English epics. बच्चों लेकिन जॉन मिल्टन जो है ना मुख्यतः जाने जाते हैं, इज मेनली नोन, ये मुख्यतः जाने जाते हैं ट्रूली इंग्लिश इपिक्स, यानी सच कहिए तो जो इंग्लिश इपिक्स है ना, जो अंग्रेजी का महाकाव्य है जिसका नाम है पैराडाइज लॉस्ट और पैराडाइज रिगेंड, इन्हीं के कारण जॉन मिल्टन बच्चों याद किए जाते हैं। जैसे आपके यहाँ रामायण है ना, गीता है ना, वैसे इंग्लैंड में पैराडाइज लॉस्ट है और पैराडाइज रिगेंड है। और इसको किसने लिखा? सत्रहवीं सदी कवि जॉन मिल्टन ने, और जॉन मिल्टन इन्हीं रचनाओं के लिए आज भी जाने जाते हैं। दीज इपिक्स, ये जो महाकाव्य हैं, इपिक्स का मतलब होता है महाकाव्य, ये जो महाकाव्य हैं ना, सीक टू जस्टिफाई, ये कोशिश करते हैं, जस्टिफाई मतलब सत्य साबित करने की कोशिश करते हैं, वेज ऑफ गॉड, यानी भगवान के जो तरीके हैं ना, भगवान के जो तरीके हैं इंसान के प्रति, उसको सत्य साबित करने की ये कोशिश करते हैं। Milton is regarded the most sublime of English poets. बच्चों यहाँ पे लिखा है कि जो मिल्टन है ना वो सत्रहवीं सदी के सबसे सबलाइम यानी सबसे ग्रेट कवि माने जाते हैं। सत्रहवीं सदी के सबसे ग्रेट, सबसे मुख्य, प्रमुख, प्रसिद्ध कवि माने जाते हैं कौन बच्चों? जॉन मिल्टन। आगे लिखा he is a master of what is called the grand style. उस समय एक ग्रैंड स्टाइल चली थी, एक कवि कविता लिखने की एक शानदार शैली का निर्माण हुआ था और उसी शैली के मास्टर माने जाते हैं कौन बच्चों? John Milton. He makes use of abstract words. John Milton जो है ना बच्चों, ये एब्स्ट्रैक्ट वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं, मतलब अमूर्त शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। And many of them of Latin origin, और उनमें से अधिकांश जो शब्द है ना वे लैटिन से लिए गए हैं। देखिए जॉन मिल्टन एक इस प्रकार कवि थे जो बच्चों एब्स्ट्रैक्ट वर्ड्स यानी मूर्त नहीं अमूर्त शब्दों का उपयोग अपनी कविता में करते हैं, और इसी कारण इनकी जो शैली है उसको ग्रैंड स्टाइल कहा जाता है। और इनके जो एब्स्ट्रैक्ट वर्ड्स होते थे ना उनमें से बहुत सारे लैटिन से लिए जाते थे बच्चों। आगे लिखा है कि an important group of seventeenth century writers, यहाँ पे सत्रहवीं सदी के एक महत्वपूर्ण राइटर्स, लेखकों के महत्वपूर्ण समूह के बारे में मैं आपको बताऊंगा। जी बच्चों, सत्रहवीं सदी के सबसे बड़े कवि हुए John Milton, Paradise Lost, Paradise Regained, L'Allegro and Il Penseroso की रचना उन्होंने की। लेकिन उस समय एक और लेखकों का दल था, ग्रुप था, समूह था, ठीक है बच्चों, वेयर द मेटाफिजिकल पोएट्स, इनको हम लोग मेटाफिजिकल पोएट्स, आध्यात्मिक कवि मानते थे। सत्रहवीं सदी में एक राइटर्स का एक और ग्रुप था जिसको हम मेटाफि-, मेटाफिजिकल पोएट्स कहते हैं, with John Donne as the leading figure. बच्चों उस समूह के जो लीडिंग फिगर थे, जो अग्रणी कविता, कवि थे, जो अग्रणी लेखक थे, उनका नाम था जॉन डन, जिनकी रचना आप पढ़े हैं बारहवीं में, sweetest love I do not go, है ना। तो सत्रहवीं सदी में एक और ग्रुप था मेटाफिजिकल पोएट्स का, उसके अग्रणी कौन थे बच्चों? जॉन डन। उनमें और कौन कौन थे सुनिए, जॉर्ज हर्बर्ट, उनमें जॉर्ज हर्बर्ट भी थे, एंड्रयू मार्वेल भी थे, रिचर्ड क्रैसो भी थे और हेनरी वॉन भी थे। ये बच्चों इन सबको हम मेटाफिजिकल पोएट कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? मेटाफिजिकल पोएट। और ये किस सदी के थे? सत्रहवीं सदी के थे। आगे कह रहा है बच्चों, आगे कह रहा है कि व्हाइल रीडिंग, व्हाइल रीडिंग यानी पढ़ने के दौरान डन्स पोएम, जॉन डन जिनकी रचना आप पढ़े हैं sweetest love I do not go, तो लिखा हुआ है कि व्हाइल रीडिंग डन्स पोएम यानी जॉन डन की कविताओं को पढ़ने के दौरान यू मे हैव नोटिस्ड, आप लोगों ने अवलोकन किया होगा, आप लोगों ने देखा होगा the use of uncommon similes and metaphor. बच्चों जॉन डन जो है ना अपनी कविताओं में अनकॉमन यानी असामान्य उपमाओं और अलंकारों का उपयोग करते हैं। आप पढ़ेंगे कविता इनकी समझेंगे। लिखा है कि जब आप जॉन डन कविता पढ़ते हैं ना, यू मे हैव नोटिस्ड, आप अवलोकन किए होंगे, आप देखे होंगे कि ये अपनी कविताओं में अनकॉमन सिमिलीज और मेटाफोर्स यानी असामान्य रूपकों और अलंकारों का उपयोग करते हैं। Do they have some important function in the poem? क्या कविताओं में इनकी जो रचनाएं हैं उन रचनाओं में इन अनकॉमन सिमिलीज और मेटाफोर्स का कोई इंपॉर्टेंट फंक्शन है, कोई क्या कोई महत्वपूर्ण कार्य है? है ना। सुनिए, they bring to our notice, ये जो अनकॉमन जो सिमिलीज है ना, जो अनकॉमन मेटाफोर्स है, ब्रिंग टू आवर नोटिस, ये हमारी दृष्टि में लाते हैं, ये हमारी नज़रों में लाते हैं क्या रिलेशनशिप यानी संबंध दिखाते हैं एमोंग अनकॉमन थिंग्स, यानी दो असामान्य चीज़ों के बीच रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करने के लिए जॉन डन बच्चों इन अनकॉमन सिमिलीज और मेटाफोर्स का प्रयोग करते हैं। The metaphysical poets wrote on spiritual aspects of life. ये जो मेटाफिजिकल पोएट्स थे ना बच्चों, है ना, जो जॉन डन हैं, जॉर्ज हर्बर्ट हैं, एंड्रयू मार्वेल हैं, हेनरी वॉन हैं, ये रोट, ये लिखा करते थे on spiritual aspects of life, ये जीवन के आध्यात्मिक पहलुओं पर लिखा करते थे बच्चों, जो मेटाफिजिकल पोएट्स हैं, जिनमें अग्रणी हैं जॉन डन, उसके बाद जॉर्ज हर्बर्ट हैं, एंड्रयू मार्वेल हैं, रिचर्ड क्रॉशो हैं और हेनरी वॉन हैं। ये सब, ये सब जीवन के स्पिरिचुअल एस्पेक्ट्स, आध्यात्मिक पहलुओं पर लिखते थे। But their love poems are equally fascinating, लेकिन इनकी जो प्रेम कविताएं हैं ना, लव पोएम्स है ना, इक्वली मतलब समान रूप से, फैसिनेटिंग मतलब आकर्षक हैं। मतलब बच्चों ये लोग है ना जीवन के आध्यात्मिक पह-, आध्यात्मिक पहलुओं पर लिखते थे, लेकिन इनकी जो प्रेम, अ, कविताएं हुआ करती थी ना, वो भी बहुत रोचक, आनंददायक और आकर्षक हुआ करती थी।
आगे लिखा है the major poet of the later part of the century, आप इसको सेंचुरी पढ़ेंगे, यानी सत्रहवीं सदी के जो लेटर पार्ट है, जो उत्तरार्ध है ना, इसके अन्य जो मेजर पोएट हुए वे थे जॉन ड्राइडन। कौन थे बच्चों? जॉन ड्राइडन। याद रखिएगा, सत्रहवीं सदी के जो लेटर पार्ट है, जो बाद वाला हिस्सा है, जो उत्तरार्ध हिस्सा है, उसके महत्वपूर्ण कवि थे जॉन ड्राइडन। सबसे बेहतर कौन थे? जॉन मिल्टन, और ये लेटर पार्ट में हुए John Dryden. His major poetic works, John Dryden की जो मेजर मतलब बड़ी जो काव्य रचनाएँ हैं ना, पोएटिक वर्क्स हैं, उसका नाम है मैकफ्लेकन। क्या नाम है बच्चों? मैकफ्लेकन। एंड इसको पढ़ते हैं हम लोग अब्बासलेम, और ये है अचिटोफेल। ये जो तीन रचनाएँ हैं ना, ये है जॉन ड्राइडन की। किनकी है? जॉन ड्राइडन की। कौन? मैकफ्लेकन, एबसलोम एंड एजिटोफेल। ये जो तीन रचनाएँ हैं ये सटायर्स हैं। सटायर्स का मतलब होता है व्यंग्य। जॉन ड्राइडन की जो तीन रचनाएँ हैं ना, ये क्या है बच्चों? सटायर्स हैं। ये क्या है? व्यंग्य हैं। They deal with the political controversies of the time, यानी सत्रहवीं सदी के जो पॉलिटिकल कंट्रोवर्सीज थी, जो राजनैतिक जो कंट-, विवाद थे ना बच्चों, उन्हीं विवादों की चर्चा करते हुए जॉन ड्राइडन ने इन व्यंग्यों की रचना की थी। He is basically a satirist. जो बच्चों जॉन ड्राइडन थे ना, वह बेसिकली मतलब मूलतः एक व्यंग्यकार थे। क्या थे बच्चों? क्या थे ये? व्यंग्यकार थे। स्टिल, फिर भी he makes imaginative and creative use of language. ये व्यंग्यकार थे, लेकिन फिर भी ये बच्चों अंग्रेजी भाषा का इमेजिनेटिव और क्रिएटिव यानी रचनात्मक रूप से भी अंग्रेजी भाषा का उपयोग करते थे और काल्पनिक रूप से भी अंग्रेजी भाषा का उपयोग करते थे, यद्यपि ये व्यंग्यकार थे। कौन? John Dryden. We also know him for the use of classic और heroic couplet for serious English poetry. बच्चों जॉन ड्राइडन को वी आल्सो नो हिम, हम लोग उनको इसलिए भी जानते हैं कि ये क्लासिक और हीरोइक कपलेट का इस्तेमाल करते थे। कपलेट का मतलब होता है दोहा, हीरोइक कपलेट मतलब वीरता के दोहों का इस्तेमाल ये मतलब सीरियस इंग्लिश पोएट्री, गंभीर अंग्रेजी काव्य में ये गंभीर, ये वीरता के दोहों का उपयोग करते थे, इसलिए भी हम जॉन ड्राइडन को याद करते हैं। Only one other poet of the period is important for us, यानी एक और <clears throat> इस पीरियड के सत्रहवीं सदी के एक और महत्वपूर्ण कवि हैं जिनको हम जानते हैं, वो हैं सैमुअल बटलर। कौन है बच्चों? Samuel Butler, whose Hudibras is a satire on the Puritans. बच्चों एक और महत्वपूर्ण कवि हैं सत्रहवीं सदी के जिनका नाम था सैमुअल बटलर। क्या नाम था? Samuel Butler. इनकी रचना थी हुडीब्रस। क्या थी? हुडीब्रस। ये भी एक सटायर थी, ये भी एक व्यंग्य थे। किस पे? प्यूरिटन्स पे लिखी गई यह एक व्यंग्य थी। <coughs> आइए आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है when we approach the eighteenth century, जब हम अप्रोच करते हैं <clears throat> मतलब जब हम आगे बढ़ते हैं अठारहवीं सदी की तरफ जब हम बढ़ते हैं, तो we find reason and optimism, तब हम पाते हैं, रीजन का मतलब तर्क और ऑप्टिमिज्म का मतलब आशावाद। यानी अब तो सत्रहवीं की बात हो रही थी, अब अठारहवीं की ओर हम बढ़ते हैं, अप्रोच करते हैं ना, तो अठारहवीं सदी में हम लोग फाइंड करते हैं, पाते हैं क्या, रीज़न, तर्क पाते हैं, एंड ऑप्टिमिज्म और आशावाद पाते हैं as the main qualities of the age, यानी इस युग के मुख्य गुणों के रूप में हम लोग तर्क और आशावादिता को पाते हैं। पीपल बिलीव्ड, अठारहवीं सदी में लोगों का मानना था that there is a golden period similar to that of the Roman emperor, Roman emperor Augustus. यानी अठारहवीं सदी में जब हम बढ़ते हैं ना, तब उस समय के लोगों का यह मानना था कि उनकी जो सदी थी ना वह गोल्डन पीरियड थी, वह स्वर्णिम क्या थी, काल थी। जिस प्रकार से रोमन सम्राट ऑगस्टस के शासन में, ऑगस्टस के शासन को स्वर्णिम काल माना जाता है, उसी प्रकार से इंग्लैंड के लोग अठारहवीं सदी की शुरुआत को अपने लिए स्वर्णिम काल मानते थे। हेंस, इसलिए the name Augustan was given to the early eighteenth century. यही कारण है कि अठारहवीं सदी के प्रारंभ को बच्चों, यही कारण है कि अठारहवीं सदी के प्रारंभ को हम लोग ऑगस्टन एज के नाम से भी जानते हैं। The poets used Greek and Roman authors और classical antiquity as models of style. और इस अठारहवीं सदी के शुरुआत में, जिसको ऑगस्टन एज भी कहते हैं ना, इस दौरान के जो पोएट्स हुए, जो कवि हुए ना, उन्होंने ग्रीक और रोमन ऑथर्स जो हुए, वे ग्रीक और रोमन ऑथर्स जो थे ना, जो क्लासिकल एंटिक्विटी का प्रयोग करते थे, उसी क्लासिकल एंटिक्विटी का प्रयोग इस काल के कवियों ने भी किया। Hence the period is also described neo classic. और यही कारण है कि इस पीरियड को, इस अवधि को, अठारहवीं सदी की शुरुआत को हम लोग नियो क्लासिक, नौ क्लासिक के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इस दौरान के जो कवि हुए वे ग्रीक और रोमन ऑथर्स के जो क्लासिकल एंटिक्विटी थी ना, उसी का इस्तेमाल उन्होंने अपने मॉडल्स और स्टाइल के लिए किया। <clears throat> Alexander Pope was the representative poet of this time. जो अठारहवीं सदी की शुरुआत थी ना, जिसको गोल्डन पीरियड भी मानते हैं, जिसको ऑगस्टन एज भी मानते हैं, जिसको नियो क्लासिक भी मानते हैं ना, तो इसके रिप्रेजेंटेटिव पोएट यानी बच्चों इसके जो प्रतिनिधि कवि के रूप में हम लोग मानते हैं किसको, अलेक्जेंडर पोप को। किसको मानते हैं बच्चों? अलेक्जेंडर पोप को अठारहवीं सदी के प्रारंभिक काल, जिसको ऑगस्टन एज भी कहते हैं, नियो क्लासिक भी कहते हैं ना बच्चों, तो उसके रिप्रेजेंटेटिव कवि थे कौन? अलेक्जेंडर पोप। कौन बच्चों? Alexander Pope.
He has written some short poems. Alexander Pope ने कुछ छोटी छोटी शॉर्ट पोएम्स लिखी हैं ऑन नेचर एंड सीजन्स, यानी प्रकृति के ऊपर और सीजन्स और बच्चों ऋतुओं के ऊपर अलेक्जेंडर पोप ने कुछ शॉर्ट पोएम्स लिखी हैं। उनका नाम है, सुनिए, Four Pastorals, Four Pastorals, but is mainly known for his critical satirical poems. लेकिन बच्चों अलेक्जेंडर पोप भी अपने सटिरिकल पोएम्स, अपने व्यंग्यात्मक कविताओं के लिए ही जाने जाते हैं। याद रखिएगा, अठारहवीं सदी का प्रारंभिक काल, जिसको ऑगस्टन एज भी कहते हैं बच्चों, उसके रिप्रेजेंटेटिव पोएट हुए कौन? अलेक्जेंडर पोप। और अलेक्जेंडर पोप शॉर्ट पोएम्स लिखते थे, किस पे? नेचर पे और सीजन पे लिखते थे। और इनकी एक रचना है फोर पेस्टोरल्स। लेकिन अलेक्जेंडर पोप भी अपने सटेरिकल पोएम्स, अपनी व्यंग्यात्मक कविताओं के लिए ही जाने जाते हैं। इनकी व्यंग्यात्मक कविताएं हैं the rape of the lock. याद रखिएगा बच्चों, the rape of the lock ये किसकी रचना है? अलेक्जेंडर पोप की है। द डंसियाड, ये जो डंसियाड देख रहे हैं ना, ये भी अलेक्जेंडर पोप की क्या है? सटायर, सटायर है, यानी व्यंग्यात्मक कविता है। And the epistle, and the epistle to doctor Arbuthnot, ये जो तीन रचनाएं हैं ये सटायर हैं और तीनों किसकी हैं बच्चों? अलेक्जेंडर पोप की है। His poetry is noted for verbal intelligence. बच्चों वर्बल इंटेलिजेंस का मतलब होता है मौखिक बुद्धि, यानी अलेक्जेंडर पोप की जो पोएट्री है, इनकी जो काव्य है ना, इज नोटेड, वो विख्यात है किसके लिए? वर्बल इंटेलिजेंस के लिए, मौखिक बुद्धि के लिए इनकी कविताएं क्या हैं? मशहूर हैं। It is also called wit, इसी को वीट भी कहते हैं, मतलब बुद्धि या समझ कहते हैं। और अलेक्जेंडर पोप के बारे में समझिए बच्चों कि Pope makes fine use of classic couplet. बच्चों ये क्लासिक कपलेट का, यानी ये शास्त्रीय दोहों का बड़ा ही बेहतरीन प्रयोग करते थे टू मेक कंडेंस्ड ऑब्जर्वेशंस, यानी कंडेंस्ड ऑब्जर्वेशंस यानी छुपी हुई बात को बताने के लिए ये क्लासिक कपलेट का बहुत ही बेहतरीन उपयोग करते थे। यहाँ पे दो इनकी क्लासिक कपलेट आपके सामने दी हुई है, समझिएगा। एक है a little learning is a dangerous thing, नीम हकीम खतरे जान। अगर आपके पास ज्ञान कम है ना, आपके पास सीख कम है, तो वो खतरनाक है। इसका बहुत व्यापक अर्थ निकलता है बच्चों, ये कपलेट है और इसका व्यापक अर्थ निकलता है। और एक और है to err is human to forgive divine, यानी गलती करना मानव का स्वभाव है और क्षमा देवताओं का गुण है। ये जो बच्चों क्लासिक कपलेट है, ऐसे कपलेटों का बेहतरीन इस्तेमाल करते थे कौन? The rape of the lock, Four Pastorals, Dunciad और एपिस्टल टू डॉक्टर आर्बुथनॉट के रचयिता अलेक्जेंडर पोप, जिनको अठारहवीं सदी के प्रारंभिक काल का प्रतिनिधित्व कवि भी कहा जाता है। तो आज की वीडियो में बच्चों बस इतना ही। तीसरी वीडियो भी The Story of Poetry की बहुत जल्दी मैं अपलोड करूंगा। तो आपसे निवेदन है कि यदि आप वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अपने मित्रों से भी शेयर करें, अपने सुझाव भी दें। और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद।